We have ignition.
एक ऐसी यात्रा पर जा रहा अंतरिक्ष यान जिसकी किसी ने कल्पना नहीं की थी। साल 1977 में जब वॉयजर वन लॉन्च हुआ था, तब इसका मिशन सौर मंडल के बारे में और पता लगाना था। इसने शनि ग्रह के छल्लों के बारे में जानकारी जुटाई और ये भी पता लगाया कि बृहस्पति ग्रह के इर्द गिर्द भी एक पतला सा रिंग है। फिर तो ये आगे बढ़ता ही रहा। 2012 में ये हमारे सौर मंडल को छोड़कर इंटरस्टेलर space यानी तारों के बीच की जगह में प्रवेश करने वाली इंसान की बनाई पहली चीज बन गया। लेकिन पिछले साल लगभग 50 सालों तक खोजबीन करने के बाद कुछ गड़बड़ हो गई। वॉयजर वन जो जानकारियां भेजने लगा, उनका कोई मतलब नहीं रहा। नासा के इंजीनियरों ने पाया कि इसमें लगे दशकों पुराने कंप्यूटर की एक चिप ने काम करना बंद कर दिया है। इस गड़बड़ को ठीक करने के लिए उन्होंने एक नया कोड वापस उसी स्पेसक्राफ्ट को भेजा ताकि खराब हो चुकी चिप के बिना भी वो सही जानकारियां भेज सके। ये तरकीब काम कर गई और वॉयजर वन ने पाँच महीनों बाद अपने बारे में रिपोर्ट भेजना शुरू कर दिया है। 1990 में वॉयजर वन ने करीब साढ़े तीन अरब मील दूर से पृथ्वी की ये तस्वीर ली थी। इसे हमारे ग्रह की सबसे अहम तस्वीर माना जाता है।
We're that tiny
सितारों के बीच हमारी पृथ्वी धूल के छोटे से कण के बराबर है। इसे बर्बाद मत कीजिए।
अब इसके वापस सक्रिय होने का क्या मतलब है?
हम बहुत बहुत पुरानी तकनीक वाले एक अंतरिक्ष यान के साथ काम कर रहे हैं। इस तकनीक का अधिकांश हिस्सा 60 के दशक का है। मैं अक्सर सोचता हूँ, हे ईश्वर, ये चीज़ अभी भी चल रही है।
वॉयजर वन फिलहाल पृथ्वी से सबसे दूर मौजूद मानव निर्मित चीज है। यह लगभग अड़तीस हजार मील प्रति घंटे की रफ्तार से यात्रा कर रहा है और हमारे ग्रह से पंद्रह अरब मील से भी ज्यादा दूर है। इसका मतलब है कि मिशन कंट्रोल से रेडियो सिग्नल को इस तक पहुंचने में साढ़े बाईस घंटे लगते हैं। हालांकि अगले साल तक ये अपने उपकरणों को चलाने लायक बिजली नहीं बना पाएगा और फिर ये आकाशगंगा में और शायद उससे भी आगे अनंत काल तक भटकता रहेगा।
Hello from the children of planet Earth.
इस पर पृथ्वी पर जीवन की तस्वीरों और आवाज़ों का एक रिकॉर्ड मौजूद है।
Bonjour tout le monde.
जब तक इससे हमेशा के लिए संपर्क नहीं टूट जाता, तब तक वैज्ञानिक अंतरिक्ष में खोज के मामले में मिसाल कायम करने वाले इस स्पेसक्राफ्ट से संवाद करते रहेंगे।